हमें अपना कर्मों का फल भुगतना ही पड़ता है, चाहे हंस के भुगते या रो के भुगते, चाहे इस जन्म में भुगते या अगले जन्म में। चलो इसे जानते हैं एक कहानी के माध्यम से। एक राजा बड़ा धर्मात्मा, न्यायकारी और परमेश्वर का भक्त था। उसने ठाकुर जी का मंदिर बनवाया और एक ब्राह्मण को उसने पुजारी नियुक्त किया। वह ब्राह्मण बड़ा सदाचारी, धर्मात्मा और संतोषी था। वह राजा से कभी कोई याचना नहीं करता था। राजा भी उसके स्वभाव पर बहुत प्रसन्न था। उसे राजा के मंदिर में पूजा करते हुए बीस वर्ष गुजर चुके थे। उसने कभी भी राजा से किसी प्रकार का कोई प्रश्न नहीं किया। राजा के यहाँ एक लड़का पैदा हुआ। राजा ने उसे पढ़ा लिखा कर विद्वान बनाया और बड़ा होने पर उसकी शादी एक सुंदर राजकन्या के साथ कर दी। शादी करके जिस दिन राजकन्या को अपने राजमहल में लाए, उस रात्रि राजकुमारी को नींद नहीं आई। वह इधर उधर घूमने लगी। जब अपने पति के पलंग के पास आई तो क्या देखती है कि एक हीरे जवाहरात से जड़ित एक तलवार वहाँ पड़ी है। जब उस राजकन्या ने देखने के लिए वह तलवार म्यान में से बाहर निकाली, तब तीक्ष्ण धार वाली और बिजली के समान प्रकाश वाली तलवार देखकर वह डर गई और डर के मारे उसके हाथ से तलवार गिर पड़ी और राजकुमार की गर्दन पर जा लगी और राजकुमार का सिर कट गया और वह मर गया। राजकन्या पति के मरने का बहुत शोक करने लगी। उसने परमेश्वर से प्रार्थना की कि हे प्रभु, मुझसे अचानक ये पाप कैसे हो गया? पति की मृत्यु मेरे ही हाथों हो गई। आप तो जानते ही हैं, परंतु सभा में मैं सत्य ना कहूँगी, क्योंकि इससे मेरे माता पिता और सास ससुर को कलंक लगेगा तथा इस बात पर कोई विश्वास भी नहीं करेगा। प्रातःकाल में जब पुजारी कुएं पर स्नान करने आए तो राजकन्या ने उनको देखकर विलाप करना शुरू कर दिया और इस प्रकार कहने लगी, मेरे पति को कोई मार गया, मेरे पति को कोई मार गया। लोग राजकुमारी का विलाप सुनकर इकट्ठा हो गए और राजा ने आकर पूछा, किसने मारा है राजकुमार को? तब वह कहने लगी, मैं जानती तो नहीं कि वो कौन था, परंतु उसे मैंने ठाकुर जी के मंदिर में जाते हुए देखा है। तब राजा समेत सब लोग ठाकुर जी के मंदिर में आए तो ब्राह्मण को पूजा करते हुए देखा। उन्होंने उसको पकड़ लिया और पूछा, तूने राजकुमार को क्यों मारा है? तब ब्राह्मण कहने लगा, मैंने राजकुमार को नहीं मारा है, मैंने तो राजमहल भी नहीं देखा है। इसका साक्षी ईश्वर है। बिना देखे किसी पर अपराध का दोष लगाना ठीक नहीं है। ब्राह्मण की तो कोई बात सुनता ही नहीं था। कोई कुछ कहता तो कोई कुछ कहता, लेकिन राजा के दिल में बार बार यह विचार आ रहा था कि ब्राह्मण निर्दोष है। परंतु लोगों के कहने पर राजा ने ब्राह्मण से कहा, मैं तुम्हें प्राण दंड तो नहीं दूंगा, लेकिन जिस हाथ से तुमने मेरे पुत्र को तलवार से मारा है, तेरा वही हाथ काटने का आदेश देता हूँ। ऐसा कहकर राजा ने उसका हाथ कटवा दिया। इस पर ब्राह्मण बड़ा दुखी हुआ और राजा को अधर्मी मानकर उस देश को छोड़कर चला गया। वहाँ वह खोज करने लगा कि कोई विद्वान ज्योतिषी मिल जाए तो बिना किसी अपराध के कारण हाथ कटने के लिए पूछे। किसी ने उन्हें बताया कि काशी में एक विद्वान ज्योतिषी जी रहते हैं। तब वह उनके घर पहुंचा। ज्योतिषी जी कहीं बाहर गए हुए थे। तब उसने उनकी धर्मपत्नी से पूछा, माताजी, आपके पति ज्योतिषी जी महाराज कहाँ गए हुए हैं? तब उस स्त्री ने अपने मुख से अयोग्य, असह्य दुर्वचन कहे, जिनको सुनकर वह ब्राह्मण हैरान हो गया और मन ही मन कहने लगा कि मैं तो अपना हाथ कटने का कारण पूछने आया था, परंतु अब इनका ही हाल पहले पूछूंगा। इतने में ज्योतिषी जी आ गए। घर में प्रवेश करते ही ब्राह्मणी ने अनेक दुर्वचन कहकर उनका तिरस्कार किया, परंतु ज्योतिषी जी चुप रहे और अपनी स्त्री को कुछ भी नहीं कहा। तदुपरांत वे अपनी गद्दी पर बैठ गए। ब्राह्मण को देखकर ज्योतिषी जी ने उनसे कहा, कहिए ब्राह्मण देवता, कैसे आना हुआ? तब ब्राह्मण ने कहा, आया तो था मैं अपने बारे में पूछने के लिए, परंतु पहले आप अपना हाल बताइए कि आपकी पत्नी अपनी जुबान से आपका इतना तिरस्कार करती है जो किसी से भी सहन नहीं होता है और आप सहन कर लेते हैं, इसका कारण क्या है? तब ज्योतिषी जी ने कहा, यह मेरी स्त्री नहीं, मेरा कर्म है। दुनिया में जिसको भी देखते हो, अर्थात भाई, पुत्र, शिष्य, पिता, गुरु, संबंधी, जो कुछ भी है सब अपना कर्म ही है। यह स्त्री नहीं, मेरा किया हुआ कर्म ही है और यह भोगे बिना कटेगा नहीं। अपना किया हुआ जो भी कुछ शुभ अशुभ कर्म है वह अवश्य ही भोगना पड़ता है। बिना भोगे तो सैकड़ों करोड़ों कल्पों के गुजरने पर भी कर्म नहीं टल सकता। इसीलिए मैं अपने कर्म खुशी से भोग रहा हूँ और अपनी स्त्री की ताड़ना भी नहीं करता, ताकि आगे इस कर्म का फल ना भोगना पड़े। महाराज, आपने क्या कर्म किया था, कृपया मुझे बताइए। तब ज्योतिषी महाराज ने कहा, तो सुनिए, पूर्व जन्म में मैं कौवा था और मेरी स्त्री गधी थी। इसकी पीठ पर फोड़ा था और फोड़े की पीड़ा से यह बहुत दुखी थी और कमज़ोर भी हो गई थी और मेरा स्वभाव बड़ा दुष्ट था, इसीलिए मैं उसके फोड़े पर चोंच मार मार कर इसे ज़्यादा दुखी करता था। जब दर्द के कारण वह कूदती थी तो इसकी फजीती देखकर मैं बहुत खुश होता था। मेरे डर के कारण यह सहसा बाहर नहीं निकलती थी, किंतु मैं इसको ढूंढता फिरता था।
यह जहाँ मिले वहीं इसे दुखी करता था। आखिर मेरे द्वारा बहुत सताए जाने पर यह दुखी होकर यह गांव में दस बारह मील दूर जंगल में चली गई। वह गंगा जी के किनारे एक वन में हरी हरी घास खाकर और मेरी चोटों से बचकर सुखपूर्वक रहने लगी। लेकिन मैं इसके बिना नहीं रह सकता था और इसको ढूंढते ढूंढते मैं उसी वन में जा पहुंचा और वहां इसे देखते ही मैं इसकी पीठ पर ज़ोर ज़ोर से चोंच मारने लगा और मेरी चोंच इसकी हड्डी में चुभ गई। इस पर इसने अनेक प्रयास किए, फिर भी चोंच नहीं निकली। मैंने भी चोंच निकालने का बड़ा प्रयत्न किया, मगर नहीं निकली। पानी के भय से ही यह दुष्ट मुझे छोड़ेगा ऐसा सोचकर यह गंगा जी में प्रवेश कर गई, परंतु वहाँ भी मैं अपनी चोंच नहीं निकाल पाया। आखिर में वह बड़े प्रवाह में प्रवेश कर गई। गंगा जी के प्रवाह तेज होने के कारण हम दोनों ही बह गए और बीच में ही मर गए। तब गंगा जी में मृत्यु होने के कारण वह ब्राह्मणी बनी और मैं ज्योतिषी बना और अब वह मेरी स्त्री हुई। अब मेरे मरण पर्यंत अपने मुख से गाली निकालकर वह मुझे दुख देती है और मैं अपने पूर्व कर्मों का फल समझकर सब सहन कर लेता हूँ। इसमें उसका दोष नहीं है, ये सब मेरे कर्मों का फल है, इसीलिए मैं चुपचाप सुनता रहता हूँ। अब तुम अपने आने का कारण बताओ। तब ब्राह्मण ने अपना सब समाचार सुनाया और पूछा, अधर्मी पापी राजा ने मुझ निरपराध का हाथ क्यों कटवाया? तब ज्योतिषी जी ने कहा, राजा ने आपका हाथ नहीं कटवाया है, आपके अपने कर्म ने ही आपका हाथ कटवाया है। तब ब्राह्मण ने पूछा, किस प्रकार? तब ज्योतिषी जी ने कहा, पूर्व जन्म में आप एक तपस्वी थे और राजकन्या गौ माता थी तथा राजकुमार एक कसाई था। वह कसाई जब गौ को मारने लगा तब तब गौ बेचारी जान बचाकर आपके सामने से जंगल में भाग गई। पीछे से कसाई आया और आपसे पूछने लगा कि इधर कोई गाय तो नहीं गई है। आपने प्रण कर रखा था कि मैं झूठ नहीं बोलूँगा, इसीलिए जिस तरफ गौ गई है उसी तरफ आपने हाथ से इशारा किया तो उस कसाई ने जाकर गौ को मार डाला। गंगा के किनारे वह उसकी चमड़ी निकाल रहा था। इतने में ही उस जंगल से शेर आया और गौ एवं कसाई दोनों को ही खा गया और गंगा जी के किनारे ही उनकी हड्डियां उसी में बह गई। गंगा जी में मृत्यु होने के कारण कसाई को राजकुमार और गौ को राजकन्या का जन्म मिला और पूर्व जन्म के किए हुए उस कर्म ने एक रात्रि के लिए उन दोनों को इकट्ठा किया। क्योंकि कसाई ने गौ को मारा था, इसी कारण राजकन्या के हाथों अनायास ही तलवार गिरने से राजकुमार का सिर कट गया और वह मर गया। इसी तरह अपना फल देकर कर्म निवृत्त हो गया। तुमने जो हाथ का इशारा रूप कर्म किया था, उस पाप कर्म ने तुम्हारे हाथ को कटवा दिया है। इसमें तुम्हारा ही दोष है, किसी अन्य का नहीं। कर्म फल का भोग टलता नहीं है। कितना सरल हो जाएगा हमारा जीवन यदि हम इस कर्म सिद्धांत को मान ले और जान ले तो पूर्वकृत घोर से घोर कर्म का फल भोगते हुए भी हमें दुख नहीं होगा, बल्कि अपने चित्त की समता बनाए रखने में सफल होंगे।